है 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 जोट है है कैसे आप सब ठीक तक होगे अगर आप लोगों ने कोई भी वीडियो रियक्ट करा नहीं आप से डराइड लिंक का आप लोगे आप लोगे हो यार फोरण नम देख है हाँ और अब हम एक्टिव हो जुके थोड़ा प्रोग्रम चल रहे था हम एक्टिव नहीं हो सेके लेकर अब एक्टिव हैं सब को रिप्लाइ मिलेगा थोड़ा बिमार हो गया था सो काउंड़ान करते है 3 2 1 काउंड़ान क्यां से करने टॉपिक बता है यह सब्सक्राइब करने चाहिए आज की वीडियो बहुत ही इंटस्टिंग है तो उसका मतलब पैटन है काफी लोग इसका बेवर थे मतलब सज़ेस्ट कर रहे थे यह वीडियो परैट के लिए 10 कंट्रीज दैट और इंपॉसिबल टू इनवेड अलब जिनको इनवेड ने किया जा सकते जो इंपॉसिबल इनवेड करने जिनको सो देखते हैं जलती से कौन कौन सी कंट्रीज है जो के इंपॉसिबल इनवेड थे तो हां सो कौंट आं करते हैं 3 2 1 और स्टार दूस्तों दुनिया में कुछ देश बहुत ना पड़ता है और फिर अगर उन पर कोई हमला कर भी दे तब फी इन देशों से जीतना नमुमकिन है इस की वज onion की ताकतवर आर्मी ताकतवर डोस्त और इंदेशों की जोग्राफ झी दोस्तों आज मैं आपको ऐसे दूनिया के देशों के बारे में बताने वाला हेलो दोस्तों मैं हूँ मुहमत काशिफ आप देख रहे हैं अलफापेट्स आईए जनते दुनिया के 10 ऐसे देशों के बारे में जिन्हें जीतना लगभग नावमकिन है अलफापेट्स की वीडियो है आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलजेगा तो प्लीज जगव कर लें लिंक चानल इरान का पूरा नाम है रिपब्लिक ऑफ इरान साओधी अरब टर्की और अमेरिका जैसे ताकतवर और एक जुट दुश्मन देश होने के बावजूद इरान पर वार्ड वार्ड टू के बाते कोई भी देश हमला नहीं कतका है इरान की मिलिटरी में लगबग 5 लाग सैनिक, 1658 टैंक, 137 फाइटर प्लेश, एक बड़े युद में लड़ने और खुद को दुश्मन से बचाने के लिए ये सब काफी है लेकिन इससे ज़्यादा तक दूसरे देशों के पास है, तब इस देश में घुसना इसके पहाड़ी इलाकों की वज़े से काफी मुश्किल है इरान की गवर्मेंट के पास गवर्मेंट के पास जो इरान के लगबग हर शेहर के 500 मीटर नीचे बना हुआ है दुनिया के सबसे खुशूरत देशों में से एक आस्ट्रेलिया को भी जीतना नमुमकिन है कैसे आइए जानते हैं इसकी वज़े इसकी आर्मी नहीं बलकि इसकी जोग्राफी है आस्ट्रेलिया से जीतने लाइक और ताकतवर देश उसके आसपास कोई है ही नहीं उसके पास के ताकतवर देश है चाइना, इंडिया, जापान जो अल्रेडी आस्ट्रेलिया से हजारों किलोमीटर दूर है जापान आस्ट्रेलिया से ग्यारा हजार किलोमीटर की दूरी पर है और बीच में है समुद्र जो देश आस्ट्रेलिया के पास है वो इतने ताकतवर नहीं कि उससे जीत सके इसके अलावा अगर कोई देश आस्ट्रेलिया पर हमला कर भी दे तो वो खुद को ही मुसीबत में डाल लेगा क्योंकि आस्ट्रेलिया की 98% पॉपिलेशन समुद्र के किनारे बने शेहरों में ही रहती है और बीज का आस्ट्रेलिया एकदम खाली पड़ा है जो कि हथारों क्लोटर कर रेकितान और जंगलों ऑला इलाका है इसमें कहां कहां पर ऑस्ट्रेलिया नर्मी बेस ये कोई नहीं जानता और वर्ड़ वाल 2 के दोरान जापान ने अस्ट्रेलिया पर कबजा करने के लिए हमला किया भी था लेकिन इन्हें कुछ रीजन्स की वज़े से जापानियों को अपना इरादा बदलना पड़ा नमर ली रशिया अगर आप जानना चाहिए तो आप अपने वक्त के दुनिया के सबसे ताकतवार लोग यानि नेपोलियन और हिटला से पूर सकते हैं लेकिन इसके लिए आपको टाइम मशीन के जरुद पड़ेगी नेपोलियन और हिटला ने अपनी बेहदी ताकतवार आर्मी के साथ रशिया पर कब्जा करना चाहा था लेकिन उन्हें वापस लोटना पड़ा रशिया की सेफटी की वज़े इसकी जोग्रफी है क्योंकि ये दुनिया के सबसे बड़ा देश है इसकी जादातर जमीन पहाडों, जंगलों और बर्फ से गिरी हुई है वाइड वाट टू के वक्त नाजियों के रशिया पर हमले के बाद रशियान आर्मी उनसे लड़ी नहीं बल्कि पीछे हटती गई क्योंकि वो जानती थी कि हिटलर की आर्मी उनके इतने बड़े देश को पार करते हुए जीत नहीं पाएगी बल्कि इनके बहुत से सैनिक ठंड की वज़े से मर जाएंगे और नाजियों को पीछे हटना ही पड़ेगा और ऐसा हुआ भी इस वक्त रशिया दुनिया का दूसरा सबसे ताकतवर देश है और दुनिया के सबसे ज़्यादा पर्माडू हतियार भी रशिया के पास है इसलिए इससे जीतना लगभग नामुम्किन है नमबर से अमेरिका शिव जादा दुनिया के सबसे संकी तनाशा तेश है नौर्थ कोरिया इसकी दुश्मनी दुनिया के सबसे ताकतवर देशों से है फिर भी इस पर कोई भी देश हमला क्यों नहीं करता इसकी वज़े है इस देश का दम नौर्थ कोरिया में भी काफी दम है नौर्थ कोरिया में 10 लाग से ज़्यादा सैनिक, 4,200 टैंक, 222 अटेक हेलिकॉप्टर से और तो और इस देश के पास है नूक्लियर वीपन्स जिन्हें चलाने में ये जरा भी देड़ नहीं सुचेगा और इस देश कानून होने के बाद भी नौर्थ कोरिया की जन्ता अपने प्रेसिडेंट किम जॉंग उनको बहुत जादा मानती है इसलिए जन्ता का पूरा सपोर्ट भी किम जॉंग उनके पास है तो इस देश पर भी कमज़ा करना असान नहीं है नमबर 6 भूटान भूटान दुनिया के प्रेसे एकांत देशों में से एक है जो इंडिया के उक्तर में हिमाले पहाड़ों में बसा हुआ है इसकी आर्मी में केवल 6,000 सैनिक है और इसके पास एर फोर्स भी नहीं है तो भी इस पर कब्ज़ा करना अतना कठिन क्यों है ये दुनिया के उन चुनिंदा देशों में से एक है जिस पर कभी भी किसी भी देश ने कब्ज़ा नहीं किया सन 1700 में बिटिश इंपायर ने इस पर हमला किया था बेसिकली इन्होंने जादत तर देशों पर हमला किया था लेकिन भूटान पर कब्ज़ा करने में काम्याब नहीं हो पाय थे इस वक्त इस पर कब्ज़ा करना इसलिए इंपॉसिबल है क्योंकि इसमें हर जिगे पहाड़ ही पहाड़ है इस लिए इस पर टैंक्स का जाना तो इंपॉसिबल ही हो गया दूसरा मेल रिजन है कि इस देश की सुरक्ष्या करने के वादा इंडिया ने किया है इंडिया भूटान को हत्यारों और पैसों की मदद देशता है साथ ही भूटान की चोटी सी आपको ट्रेनिंग भी इंडिया ही देता है और इंडिया दुनिया का चोटा सबसे ताकतवर देश भी है ऐसे में भूटान पर किसी देश का कबजा करना इंपॉसिबल है इसराइल एक बहुत चोटा सा अरब देश है और अपने आस पास के सबी देशों से इसकी दुश्मनी भी है भी अब तक इस पर कोई भी देश कबजा करने में काम्याब क्यों नहीं हो सका इसकी आरमी में केवल 1,66,000 सैनी की हैं लेकिन इस देश की हर आउरत को कम से कम 2 साल और हर आदमी को कम से कम 3 साल आरमी में रहना ही पड़ता है इसलिए इस देश के हर नागरिक के पर military training होती है इसके बाद दुनिया के सबसे ताक्षवर देश अमेरिका का पूरा support इस देश हो ए इसके अलावा इस देश ने दुनिया के सबसे अड्वांस military defense system डिवल्यप कर लिया है जैनि ये देश एक सुरक्षा कवच से घिरा हुआ है इसमें कोई भी मिसाइल इंटर नहीं हो सकती नमबर 4 कैनेडा दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश है कैनेडा इसकी आर्मी में किवाद परशांड बेहसार सैने की है इसे अपनी सुरक्षा के लिए अपनी आर्मी की ज़रूर नहीं परती बलकि ये देश बहुत ही बड़ा है और यहां के जंगलों और बरफिले मौसम की वज़े से इसे जीतना दुश्मन के बस की बात नहीं है दूसरी बात है इसका पडोसी देश अमेरिका जो कि दुनिया के सबसे ताकतवर देश भी है जिससे कैनेडा के काफी अच्छे रिष्टे है इसलिए अगर कोई देश कैनेडा पर हमला करता है तो उसे अमेरिका से भिरना पड़ेगा स्वीड़ लेंड के डिफरन सिस्टम के बारे में मैंने आपको एक वीडियो में काफी डिटेयल में बताया है आप उपर कार्ड पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं दुनिया के सबसे पीसफुल और खुबसूरत देशों में से एक स्वीड़ लेंड पर हमला करना भी इसमें एक लाख पचास हजार सैनिक और एक सोचपन एरक्राफ्ट हैं लेकिन इन से लड़ने के लिए दुश्मन को ऐल्प्स के पहाड़ों पर जाना होगा और इन पहाड़ों के परफीले मौसम में लड़ना किसी भी आर्मी के लिए काफी कठिन होता है और इन पहाड़ों में लड़ने की आर्मी को तो है ही ही दूसरी सबसे बड़ी बात है स्वीटलें के दोस्त इसके सारे परोजी देश ताकतवर है और इसके ज़िए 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 फरान्स तो किसी भी हमलावर देश को पहले इन देशों निभटना पड़ेगा इंडिया से जीतना भी काफी मुश्किल है इसकी वज़े है इंडिया की ज़िए ज़िए और इसकी आर्मी इंडिया के पड़ोसी देश पाकिस्तान और चाइना काई बार हमला कर चुके हैं लेकिन वो अपने मकस्द में कामयाब नहीं होते हैं क्यूंकि इंडियान आर्मी में 14 लाग सैनिक 1785 फाइ्टर प्लेंज 16,000 लैंड आर्मी वहिकल्स और बहुत सारे नुक्लियर वीपंस अब बात करते हैं ईंडिया के जयोग्राफिकि और दक्षिडी इलाके को मिलाकर इंडिया तीन तरफ से समुद्र से गिरा हुआ है तो 200 से दाधा शिप्स, नूकलियर अटाइक कर सकने वाली सब्मरीन्स और एरक्राफ्ट कैरियर्स वाली नेवी से जीतना लगबग नमुम्किन है नमबर वन, United States of America, दुनिया का सबसे ताकतवर देश, उपर से दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा देश, इसकी आरभी में लगबग 14 लाक सैनिक, और इनके पास है 7000 से जादा नूकलियर वीपंस, इन में से दो का, ये एक बार इस्तिमाल भी कर चुका है, इस देश पर हमला कर करने के लाइक ताकतवर हैं, वो इससे काफी दूर है, और जीच में 1000 किलोमीटर के समंदर, जिनके हाई टेकनोलोजिकली एडवांस सबमरीन, कहीं भी छुपी हो सकती है, इसलिए देश पर हमला करके, इससे जीतना लगबग नमुम्किन है, वर्ल्ड वार 2 के बाद से, ये दुनिया के सबसे ताकतवर देश है, दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही, ये थे दुनिया के टॉप 10 ऐसे देश, जिनसे जीतना लगबग नमुम्किन है, आपको ये वीडियो कैसी लगी, कमेंट में में ज़रूर रताइएगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद होगी, तब तक के लिए, अपना और अपनों का ख्याल अगिये, और यहां भी वीडियो खतम, तो यहां काफी मतलब आसम इसम की वीडियो थी, मतलब काफी कंट्री नॉलिज में विजाफा होगा थी, कौन कौन सी कंट्री जो मतलब एंगेट करना मुश्किल है, मुझे तो पता था, इंडिया हो गई होगा लाजी, बिल्कुल वो तो जाहरी बात है यार, उसके हार इतरी जादा है, और आया भी सेकंड पर है, और इस्राइल था चौस के बाद, रश्या था, बुटान था, बुटान था, बुटान कही है कि मतलब बुटान पर अटाइक करना मतलब मतलब कोई करता पहले भी नहीं है, क्योंकर को इस्री नें कmbol मतलब कांफि इंडिया सपोरT करता है ना उनको, बहुत अच्छी बात करना भी चाही है, और यार मुझह समय नहीं आया के इन्हों के पावरफूल मतलब बोल है जांतर जैंतों को हराना मुशky कुए हो, तो यह मतला कि जैसे चाइना। इनको भी आड करना चाहिए था, जमें भी आगा। मतला कि इन्हों भाई हे मुझे कृपर्म मुझे करने नहीं है कि क्या वज़ा थी क्या नहीं थी। यह मैं सही से नहीं कहसं था क्योंके जिनके वाँ नुक्लियर वेपन्स होते है ना उनको थोड़ा मुश्किल हो जाते है क्योंके सीथा बात आती है वे उस पे और बकाया जो इतने भी इन लोगाने बता है मतलब के मुझे तो इतना खास नहीं पता था इतने में बता सकते हैं आप अवसे शेर काड़ा सकते हैं शायद इनके दुषमिन जाता हो तब इनके नाम नहों सकते है वयर हमें थो नहीं पता है लेकिन जो मतलब मान में सवाल है वह जस्ट बोला है लेकिन उस पागा जो देख बाद एंगे ठीक है बाई इंडिया में भी बहुत बड़े बड़े अधान है वहां से फिर वो और नीचे से सारा मतलब इससा बता है और जो सी से मतलब इनके पास यार नुपियर की सब में इंज है और बकाया एरक्राफ्ट कैरियर अभी दो और आने वाले हैं तो नेवी बह है वह बहुत है वह अधान के पास चीजे आए उसके बाद एरान वी था एरान ने वाकी काफी पंगे लिया मतलब लेकिन को पर्षिन अज तक मतल बहुत उनकी हिस्त्री है उंपे कोई मतलब उनको नहीं कर सकता वार इरान का रिसेंट पंगा याद आगि अमयर्का से पंग लेकिन क्या गरें उसको दिखाने के लिए उससे प्यार करती है क्या क्योंकि अगर नहीं दिखाओं तो मतलब तो में जान से जाओं गे मतलब उद्दर तो एक चोटा से क्राइम करो तो तुम्हाइब तीन जिडरेशन तक तो में सजा उसके ने पड़ने पड़ेंगी तो निगा सकते मतलब नाइट इंटरनेट नहीं है सो यार वहराल बहुत मतलब अच्छी वीडियो थी काफे अच्छी इंडिया सेकंड बे आया और फॉस बिलकुल बंतर यार बहुत बड़ा कंटीव है उम्हीद करते हैं आपको वीडियो बसंद रही होगी तो प्लीज लाइ प्लीज करते हैं